जय हिंद मेरे साथियों, कैसे हो आप लोग? तो होली की रंग भरी बहुत सारी शुभकामनाएं, बहुत प्यार से आपको होली खेलनी है, ठीक है। तो आज हम जो आपकी ये क्लास है, जैसे कि हमारा एक बजे मॉक टेस्ट होता है, तो जितने भी स्टूडेंट हैं एमटीएस की जो तैयारी कर रहे हैं उनको एक टॉपिक, खास करके दो टॉपिकों में आपको प्रॉब्लम मुझे देखने को मिली है। एक तो टॉपिक आपका है Time Speed and Distance और एक टॉपिक है आपका मेंसुरेशन। इन दोनों टॉपिकों को कंप्लीट करेंगे। आज हमारा होने वाला है Time Speed and Distance के बारे में। उन्हीं क्वेश्चनों की बात की जाएगी जो एमटीएस के लायक हैं, जो एमटीएस में आएंगे, है ना। वैसे तो Time Speed and Distance पता लगे कि पाँच घंटे लगातार Time Speed and Distance ही चल रहा है, ऐसा नहीं रहेगा इस क्लास में। इस क्लास में वही बात करी जाएगी जो एमटीएस के लायक रहेगी, ठीक है। वही क्वेश्चन आएंगे जो एमटीएस में पहले आ चुके हैं या आने की संभावना है। तो सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं Time Speed and Distance की। यहां पर बेसिकली देखा जाए Time Speed and Distance में बहुत सारे कॉन्सेप्ट का इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन अगर एमटीएस को ध्यान में देते हुए हम Time Speed and Distance, जिसको हम हिंदी में बोलेंगे समय, चाल और क्या है दूरी, इनको ध्यान में रखते हुए अगर हम बात करते हैं तो एमटीएस में हमारे तीन टॉपिक हैं अलग अलग, जिनके ऊपर बार बार आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं। सबसे पहले आता है एवरेज के ऊपर। एवरेज Speed डायरेक्टली आपसे पूछी जाती है, औसत चाल, जिसको हम हिंदी में क्या बोलेंगे, औसत चाल। इसके ऊपर, इस पर आधारित आपका क्वेश्चन पूछा जाता है। यहां पर देखिएगा बच्चे, आपको पेशेंस बना के रखना है मेरे छोटे भाई, पेशेंस बना के रखना है आपको, बिल्कुल भी कभी भी दिक्कत नहीं आएगी इस टॉपिक में। दो तरीके से आपका क्वेश्चन पूछा जाएगा। अगर आपको लगे कि जहां पर दूरियां सेम दी हो, जैसे कि मैं बोल दूं कि मैं यहां से दिल्ली पहुंचा 80 किलोमीटर प्रति घंटा, दिल्ली से वापस फिर से मैं यहीं पहुंच गया 60 किलोमीटर प्रति घंटा, मैंने पूछ लिया कि औसत चाल क्या रहेगी, उस समय पर आपको एक फॉर्मूला है उसका इस्तेमाल करना है, जिसको हम x इंटू में y अपॉन में x प्लस वाई बोलते हैं। आखिर ये x और y दिया क्या है? x का मतलब है एक चाल, यानी जाते Time की मैंने 80 बोला, आते Time की 60 बोला। यहां 80 रखेंगे, यहां 60 रखेंगे, इनका मल्टीप्लीकेशन है और दोनों को नीचे जोड़ दिया जाएगा, जो भी आएगा आपका आंसर आ जाएगा औसत चाल का। एक औसत चाल का क्वेश्चन आपका ऐसा, अभी एमसीक्यू भी करेंगे ना, पेशेंस, मैंने बोला पेशेंस रखो। फिर आता है कि औसत चाल के ऊपर क्वेश्चन पूछा जाता है, वो रहता है कि टोटल डिस्टेंस अपॉन में टोटल Time, जिसका हम तरीका इस्तेमाल करते हैं टोटल डिस्टेंस अपॉन में टोटल Time. आखिर सर ये कब इस्तेमाल किया जाएगा? मान लेते हैं कि कोई बंदा बोलता है कि 30 किलोमीटर चलता है एक बंदा और उसकी चाल है 25 किलोमीटर प्रति घंटा।
फिर बोला उसने कि वो अगले 50 किलोमीटर चलता है 10 किलोमीटर प्रति घंटा। फिर उन्होंने बोल दिया कि अगले 80 किलोमीटर चलता है 20 किलोमीटर प्रति घंटा। वहां पर आपसे पूछेगा कि बताइएगा उसका औसत चाल यानी एवरेज Speed क्या रहेगी। उस समय पर हमें ये वाला तरीका इस्तेमाल करना है जिसमें है टोटल डिस्टेंस अपॉन में टोटल Time. जैसे मैंने बोला कि 30, 40 या 80, ये क्या है दूरियां, सभी दूरियों को जोड़ना है और समय कैसे निकलेगा वो हम एमसीक्यू अभी लगाएंगे, उनसे पता लग जाएगा। दो टाइप के क्वेश्चन मैंने बता दिया, ठीक है। फिर आता है ट्रेन से संबंधित क्वेश्चन, यानी जितनी भी रेलगाड़ियों से संबंधित आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा। कभी ट्रेन किसी प्लेटफॉर्म को पार करेगी, कभी ट्रेन एक दूसरी ट्रेन को पार करेगी, कभी वो किसी खंबे को पार करती है, कभी किसी पुल को पार करती है। इस प्रकार के क्वेश्चन एग्जाम में आपको देखने को मिलेंगे। कभी वो चाल पूछता है, कभी वो समय पूछता है। तो इस इस तरह के क्वेश्चन आपके एग्जाम में रेलगाड़ी से संबंधित होंगे। फिर आता है एक कॉन्सेप्ट जिसके ऊपर क्वेश्चन आता है। वैसे तो ये दो कॉन्सेप्ट होते हैं, लेकिन एमटीएस में आपका एक ही कॉन्सेप्ट के ऊपर पूछा जाता है, जो कि लिखा है कांस्टेंट क्या है, डिस्टेंस। दूरी क्या रहेगी, बराबर रहेगी। उस समय पर आपको अगर चालों का अनुपात दिया होगा या फिर चाल दी होगी, हम अनुपात में कन्वर्ट करेंगे। इसी चीज का उल्टा करके लिखेंगे तो ये क्या आ जाएगा, समय का रेशियो आ जाएगा। ये हम क्वेश्चन के द्वारा समझेंगे कि ऐसा क्यों होता है, क्यों ऐसा किया जाता है। उसके ऊपर, उन क्वेश्चनों के ऊपर सभी पर आपको क्या ये मेथड अप्लाई करना पड़ेगा। तो हमने देखा बेसिकली कि तीन प्रकार के क्वेश्चन ही एग्जाम में आपको देखने को मिलते हैं। एक बेसिक क्वेश्चन होता है जिसमें हम मीटर पर सेकंड में अगर चीजें दी है किलोमीटर प्रति घंटा में बदलते हैं, तो वो क्वेश्चन भी आपको देखने को मिलेंगे। तो उसके लिए पॉइंट नोट कर लेना, जब भी किलोमीटर प्रति घंटा अगर कोई चाल दी है उसको मीटर पर सेकंड में बदलना है तो पांच बटे अठारह से मल्टीप्लाई करेंगे। अगर वो मीटर प्रति सेकंड में है और उसको किलोमीटर में बदलना है, इसी का उल्टा कर देंगे। ये दो चीजें आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है। बस इन्हीं से ही संबंधित आपके क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं, बार बार एग्जाम में आते हैं, ठीक है। अभी हम सीधा चलेंगे एमसीक्यू की ओर। यहां तक आपको बातें बिल्कुल एकदम क्लियर होंगी। अब आगे बढ़ते हैं। सबसे पहला एक बेसिक क्वेश्चन आपके सामने आता है जो ऑलरेडी एमटीएस में आ चुका है। यह क्या दिया है कि एक ट्रेन बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चलती है और पंद्रह मिनट में किसी डिस्टेंस को कवर कर जाती है। वो दूरी पूछी गई है। तो बेसिकली यहां पर मुझे पता है कि सर दूरियां कैसे निकलती है। जब मैं दूरी की बात करूंगा डिस्टेंस से, तो वो होती है Speed इनटू में Time. जीरो टू हीरो वाला टॉपिक आज मैं पढ़ाने जा रहा हूं, तो ध्यानपूर्वक एक एक चीज को देखना है। चाल क्या है, बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा। और अगर इसकी बात करें सर ये चीज तो मिनट में दे रखी है, तो इसको क्या कर लो, घंटे में बदलेंगे।
पंद्रह चौका बार चला गया, चार से इसको कैंसिल आउट करेंगे तो आप बोलोगे सर चार इक्का बार चला गया, तीन बज गया, चार अट्ठा बत्तीस, तो अठारह किलोमीटर क्या आ गया है हमारा, वो डिस्टेंस आ चुका है। बिल्कुल एकदम सिंपल क्वेश्चन। ऐसा नहीं कि सभी क्वेश्चन आपके एमटीएस के एग्जाम में सभी अलग अलग तरीके के क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे, आपको एक बेसिक से भी बेसिक भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे। और वो बार बार हम जब प्रैक्टिस सेट एक बजे वाला जो डेली हमारा प्रैक्टिस सेट चलता है, तो जो भी बच्चा वीडियो देख रहा है तो डेली एक बजे भी आ सकता है। अब ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा ही इंपॉर्टेंट बन जाता है, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट बन जाता है। ध्यानपूर्वक इस चीज़ को देखना है। एग्जाम में इस क्वेश्चन के ऊपर बहुत बार विवाद भी हो चुका है और क्वेश्चन भी बहुत बार पूछा जा चुका है, क्योंकि ये क्वेश्चन है मेंसुरेशन क्षेत्रामिति से रिलेट करके। क्षेत्रामिति में हम वृत्त के बारे में पढ़ते हैं और वृत्त में दो चीजें हम खासकर पढ़ते हैं, जिसमें क्षेत्रफल जिसको पाई आर स्क्वायर बोला जाता है, एक होता है सरकमफ्रेंस यानी इसकी परिधि, इसके चारों ओर चक्कर काटना, इसकी परिधि। जैसे कि हम 400 मीटर का ग्राउंड में हम अगर जीडी वगैरह की तैयारी करते हैं तो 400 मीटर का ग्राउंड या 800 मीटर का ग्राउंड या एक ग्राउंड 1600 मीटर का जो चक्कर लगाते हैं वो दूरी ही कहलाती है इसकी चारों ओर की, तो वो होती है टू पाई आर. आर को हम क्या बोलते हैं? त्रिज्या। हिंदी में क्या बोलेंगे? त्रिज्या, यानी मध्य बिंदु से इसके सरकमफ्रेंस पर खींची गई रेखा। अगर इसी रेखा को बढ़ाते हुए आगे मिला देते हैं इसको डायमीटर बोला जाता है, व्यास बोला जाता है। और व्यास क्या है? त्रिज्या का दुगना। अगर त्रिज्या के बारे में पूछा जाए तो डायमीटर का क्या है? वो हाफ है, व्यास का हाफ है। अब इस क्वेश्चन में क्या दिया है कि एक पहिया है, 4000 चक्कर लगाता है, 60 किलोमीटर की दूरी तय करता है, तो पहिए की त्रिज्या पूछी गई है। अच्छा मेरे को एक चीज बताइएगा, मैंने क्या किया कि ये पेन ले लिया, ठीक है, और मैं बोल रहा हूं इस पेन को मैं 400 क्या है बार, 4000 बार ऐसे ऐसे पलटता हूं, ठीक है, और मैं अपनी क्या बता दूं कि किलोमीटर, इतना किलोमीटर मैंने चल लिया, 400 बार पलटने के बाद इतना किलोमीटर चल लिया। क्या मैं ये नहीं बता सकता कि एक बार पलटने में कितनी दूरी तय करता हूं? आराम से बता सकते हैं। कैसे? मुझे पता है कि सर अगर 60 किलोमीटर जाता है 4000 चक्कर में, तो एक चक्कर में कितना जाएगा? 4000 से भाग दे देंगे। इसको हम मीटर में चेंज कर लेंगे ताकि कैंसिल आउट करने में हमारे लिए आसानी रहे। कैंसिल आउट किया और हमारे सामने बारह सॉरी पंद्रह क्या आ चुका है, मीटर आ चुका है। यानी एक चक्कर में पता लग गया कि वो पहिया कितना मीटर चल रहा है, पंद्रह मीटर चल रहा है। और पहिया चलने का मतलब होता है उसकी सरकमफ्रेंस, उसकी परिधि। अगर कोई बिंदु मैं बाहर की ओर सर्कल में लगाता हूं, वो घूम के वो बिंदु वापस आ जाता है, यानी वो परिधि की बात करता है। अभी अभी मैंने सरकमफ्रेंस का आपको फॉर्मूला बताया जो कि क्या है, टू पाई आर बराबर किसके है, पंद्रह के बराबर है। अब इस क्वेश्चन में पूछा गया है, ये आर पूछी है, रेडियस पूछी है, तो हम क्या करेंगे सर, जो कैंसिल आउट, वैसे कैंसिल आउट इसमें कुछ होता दिख नहीं रहा, तो हम क्या करेंगे, आर बराबर है पंद्रह बाईस बट्टा सात लेंगे तो सात ऊपर चला जाएगा, नीचे आ जाएगा बाईस, ठीक है। मल्टीप्लीकेशन करेंगे, सात पंजा पैंतीस, तीन सात एकम सात और तीन बाईस। अभी देखना, अभी हमारी निगाहें, एक निगाह हमारी ऑप्शन के ऊपर भी चलनी चाहिए ताकि हमारी कैलकुलेशन क्या रहे, हम अपने हिसाब से इसको मैनिपुलेट कर सकें। अब मेरी बात ध्यानपूर्वक देखना, अगर मैं इसको चार बार चलाता हूं, क्योंकि ऑप्शन मेरे चार और आठ हैं, है ना, चार आठ दो ऐसा है। अगर मैं हाईएस्ट पे चलाता हूं आठ बार, आठ दूनी सोलह, यानी सर बहुत ज़्यादा चला जाएगा। लेकिन अगर मैं इसको चार बार चलाता हूँ, देख लीजिएगा चार बार, क्योंकि यहाँ पर आठ बार नहीं चल रहा तो दो ऑप्शन मेरे गायब हो जा रहे हैं, ठीक है ना। अगर किसी बच्चे को कैंसिल आउट ना करना आए, मैं तब भी ये ट्रिक बता रहा हूँ आपको, ठीक है। अगर मैं इसको चार बार चलाता हूँ तो मेरे पास अगर ये चार बार चल जाता है, चार बार चला तो अट्ठासी, अट्ठासी सर चार बार चल जाएगा, तो एक ही ऑप्शन ऐसा है जिसमें चार लिखा है और पॉइंट करके ऐसे दशमलव लगा के चीजें लिख रखी हैं। मुझे आगे तक सोल्व करने की मुझे जरूरत नहीं है ना, इतना टाइम मेरे पास है कि मैं इसको कंप्लीट सोल्व करूं, ठीक है। वरना जैसे ही हम इसको कैंसिल आउट करेंगे तब भी हमारा आंसर यही आना, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, एक बार ध्यानपूर्वक देखिएगा। ये क्वेश्चन क्या है, ट्रेन से संबंधित। अब स्टेटमेंट में जो लिखा है धीरे धीरे उसको पढ़ेंगे ताकि आपको ये ट्रेन वाले जो कॉन्सेप्ट है, हर एक कॉन्सेप्ट बिल्कुल एकदम बिल्कुल सटीक समझ में आए, है ना। और सटीकता के लिए हम क्या करेंगे, इसको बहुत ही बढ़िया तरीके से इसको देखेंगे। अब यहां पर देखिएगा, लिखा क्या है कि 400 मीटर लंबी ट्रेन 300 मीटर लंबे एक पुल को 70 सेकंड में पार कर लेती है। ट्रेन की गति पूछा। जिन बच्चों ने अभी तक ट्रेन के बारे में नहीं जाना है, एक बार हम फटाफट से ट्रेन ले लेते हैं, है ना। चलो मान लेते हैं कि मेरे पास एक ट्रेन है और एक प्लेटफॉर्म। बोला गया है कि अगर ट्रेन की लंबाई, ये ट्रेन है और ये है वो प्लेटफॉर्म एक जगह खड़ा है, अगर मैं इसको पार करता हूं एक दूसरे पेन को, चिपक गया नहीं, चिपकाना नहीं है, ये पार करता है, तो मैं बोलूंगा पीछे वाला जो गार्ड वाला डिब्बा है आगे लिखा होगा जंक्शन, को पार करेगा तभी बोला जाएगा कि ये ट्रेन इस प्लेटफॉर्म को पार कर गई। और दूरी कितनी चली, इस प्लेटफॉर्म की लंबाई और साथ में ट्रेन की लंबाई। तो मैं ये सीधा सीधा बोल सकता हूं कि सर अगर मुझे दूरी पता लग जाए और साथ में समय पता लग जाए तो ये वाली चीज़ मेरे लिए निकालनी आसान है। तो मैंने दोनों को जोड़ा, 700 मीटर, कोई दिक्कत है किसी को, कोई भी इस प्रकार की कोई परेशानी नजर आती है इसमें? नहीं आती। सर समय से विभाजित कर दिया, चाल आ जाएगी जो कि किस में आएगी, मीटर पर सेकंड में। लेकिन मैंने बोला एक निगाह आपकी ऑप्शन में नहीं चाहिए जो कि है किलोमीटर प्रति घंटा।
अब किलोमीटर प्रति घंटा में बदलने के लिए मैंने बोला कि अगर हम पंद्रह आठ बटे सॉरी पाँच बटे अठारह से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो हमारा मीटर पर सेकंड निकल के आ जाता है। देखो पाँच बटे अट्ठारह से मल्टीप्लाई किया तो मीटर पर सेकंड, अगर इसका उल्टा कर देते हैं तो किलोमीटर प्रति घंटा में निकल के आ जाता है। तो हम इसका उल्टा करेंगे तो ऊपर अट्ठारह जाएगा, नीचे आएगा पाँच। ये तो पूरा का पूरा इससे कट गया, पाँच से इसको कैंसिल आउट किया दो बार, अट्ठारह दूनी छत्तीस किलोमीटर प्रति घंटा हमारा क्या रह जाएगा, सही जवाब रह जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अब देखो यहाँ पर बहुत ही बेसिक से क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछे जाते हैं। जो बच्चा एकदम नया है उसके लिए हर रोज प्रैक्टिस जो करते हैं हम, उसमें बड़ी दिक्कत होती है उसको समझने में। आज के बाद आपको एकदम बेसिक आपका बिल्कुल एकदम बहुत बढ़िया से क्लियर हो जाएगा। ठीक है, जॉन बाइक द्वारा दो बटा तीन की दूरी तय करता है और शेष छह किलोमीटर पैदल चलता है, तो वह पूरी यात्रा कितने किलोमीटर की करता है ये पूछा गया है। मेरे को एक चीज बताइएगा, अगर जॉन दो बट्टा तीन, इसका मतलब है कि तीन, नीचे जहां हर लिखा होता ना, इसको हम रियल वैल्यू बोल देते हैं या बेस वैल्यू बोल देते हैं। शुरुआत मैं बोलूं कि तीन में से दो भाग चला, वो किसके द्वारा, बाइक द्वारा चला। कितना भाग रह गया है चलने के लिए सर, एक भाग रह गया है, और जो कि चला वो क्या है, छह किलोमीटर है, पैदल चला है। एक की वैल्यू छह आ चुकी है। बोला कि यात्रा कितनी की है बेटा, उसने तीन की है, तो गुणा में हम तीन कर देंगे, सीधा मेरा आंसर आ जाएगा अट्ठारह किलो। तो ज़्यादा हमें मेहनत करने की जरूरत नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। भोपाल से वाराणसी जाने वाली ट्रेन की गति 100 किलोमीटर प्रति घंटा है। जब वो वाराणसी से भोपाल की ओर वापस आती है तो 80 किलोमीटर प्रति घंटा। एवरेज Speed बतानी है। सर दोनों में डिस्टेंस बराबर है तो हम इस फॉर्मूले का सहारा लेंगे और हमारा क्वेश्चन हमारे सामने निकल के आएगा। फिर देखते हैं कि सर करके देखा इसको कि दो गुणा में सौ गुणा में अस्सी बट्टा में क्या है सर 180 लिखा गया। ठीक है, जीरो से जीरो कैंसिल आउट कर दिया, दो से कैंसिल आउट किया, नौ बार गया, यहां आ गया है 800 बट्टे में आठ निम्मा सर बहत्तर, फिर से आठ निम बहत्तर, फिर आठ निम बहत्तर, फिर आठ निम बहत्तर, शुद्ध मान निकाला तो नाइन आ गया किलोमीटर प्रति घंटा। आंसर मेरे सामने हो। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। रोहित दिनेश कितने किलोमीटर की दूरी पर है? चौसठ किलोमीटर। रोहित पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चलता है, दिनेश चलता है कितने? सत्रह किलोमीटर प्रति घंटा की गति से। यदि वह एक दूसरे की ओर आते हैं तो घंटे बताइए। देखिएगा अब दो चीजें, दो कॉन्सेप्ट यहां पर ध्यानपूर्वक समझिएगा। जब रोहित यहां है, दिनेश यहां है, मैं बोलूं कि ये दो, दोनों एक दूसरे की तरफ आते हैं ऐसे, तो मेरे को ये बताइएगा, मैं ये भी रोहित भी एक कदम रखता है, ये भी दो कदम रखता है, तो आप बताइएगा चालें क्या हो जाएंगी, जुड़ जाएंगी। भाई दो कदम में काउंट हो जाएगा, एक कदम इसका एक कदम इसका, भाई ऐसे करता गया तो दो कदम हो गए। यानी आप क्या बोलोगे कि अगर वो एक दूसरे की ओर आते हैं तो हम क्या करेंगे, चालों को जोड़ेंगे। लेकिन अगर मैं बोलूं कि रोहित और क्या है दिनेश है, एक ही जगह पर हैं, दोनों बंदे एक ही जगह पर खड़े हैं, ऐसे करके खड़े हैं। अब क्या हुआ कि अगर सेम डायरेक्शन में जाएंगे, जिसकी चाल ज्यादा होगी वही तो आगे निकलेगा। तो जब भी अगर सेम डायरेक्शन में जाएंगे, एक ही दिशा में जाएंगे, उस समय पर चालें क्या होंगी, घटेंगी। लेकिन अगर विपरीत हैं तो चालें जुड़ेंगी। तो आपका जवाब क्या आएगा? आप बोलोगे सर किलोमीटर यानी दूरी तो हमारे पास ये है। अगर मैं बोल दूं कि दोनों की चालें जोड़ दूंगा तो यहां पर बत्तीस बन जाएगा और बत्तीस दुआ बार चला गया तो आप बोलोगे सर दो घंटे में ऐसा होगा कि वो दोनों के दोनों क्या हैं, एक दूसरे के पास पहुंच जाएंगे, मिल लेंगे। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि कोई लड़का अपने घर से स्कूल जाता है और आठ किलोमीटर प्रति घंटा और तीस मिनट को देने से पहुंच, देरी से पहुंचता है, देरी से तीस मिनट की देरी से पहुंचता है, यदि वह बारह किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलता है तो वह समय पर पहुंच जाता है। तो घर से स्कूल की दूरी बतानी है। मेरी बात यहां पर अब ध्यानपूर्वक समझनी है। क्यों समझनी है? क्योंकि यहां पर एक मैंने तीसरा कॉन्सेप्ट बताया था, एक बताया एवरेज Speed, एक बताया मैंने ट्रेन से संबंधित, और एक बताया मैंने दूरी जब क्या हो बराबर हो। अब कोई लड़का घर से स्कूल, स्कूल से घर जाएगा तो उस समय दूरियां क्या होंगी, बराबर होंगी। मैंने बोला कि चाल जितनी भी चाल दे रखी है, यहां पर आठ किलोमीटर है, यहां पर बारह किलोमीटर, इसका रेशियो निकाल दो। आप बोलोगे सर आठ का और बारह का बस रेशियो निकालना, पहली पकड़ में क्या आई मेरे को कि सर क्या होनी चाहिए, दूरियां बराबर रहनी चाहिए। जैसे ही रेशियो निकालोगे तो हमारे पास आ जाएगा दो अनुपात में, इसका उल्टा करोगे तो ये Time का रेशियो बन जाता है कि अगर वो दो की Speed से चलेगा तो Time ज्यादा ही लेगा ना, तीन Time लेगा, क्योंकि दूरियां तो बराबर हैं। अब यहां पर देखिएगा डिफरेंस से पता लगा एक का अंतर किसके बराबर है, तीस मिनट के बराबर है। Time निकाल लो, डिस्टेंस अपने आप आ जाएगा, क्योंकि समय की चाल से गुणा करते ही हमारा डिस्टेंस दूरी आ जाती है। समय यहां पर तीन मिनट है तो तीन का प्रयोग किया मैंने, मैंने बोल दिया कि नब्बे, बेटा उसको नब्बे मिनट लगती हैं। कब? जब वो किस चाल से चलता है, आठ किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से नब्बे मिनट लगती है। घंटे में बनाने के लिए हम साठ से भाग दे देंगे, जीरो से जीरो कट गया, तीन तिया तीन दूनी, दो से इसका मल्टीप्लीकेशन किया तो चार बार गया, चार तिया बारह, बारह किलोमीटर क्या आ गया है उसका दूरी आ चुकी। ठीक है, is that right और रॉन्ग बताइएगा, बात यहां तक क्लियर है?
सभी चीजें एकदम क्लियर होती चल रही हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब यहां पर एक ट्रिक मैं बताने जा रहा हूं आपको, वो ट्रिक का इस्तेमाल करके भी इन क्वेश्चनों पर लगा सकते हो जब वो देरी और लेट की बात करे। अगर क्वेश्चन में आपको देरी और यहां पर भी कहीं देरी लिखा होता, बोल देता है कि 10 मिनट देरी से पहुंचता है, है ना, उस समय ज्यादा इसका अप्लाई करना आप। तो जब देरी देरी की बात करें तो समय को माइनस करना है। तरीका क्या है, सो ट्रिक क्या है, एस वन इंटू में एस टू अपॉन में एस वन माइनस में एस टू इंटू में Time अपॉन में सिक्सटी। अब ये ट्रिक क्या है, एस वन का मतलब है पहली Speed लिखा आठ, इससे सीधा दूरी निकल के आएगी, दूसरी दूरी बारह, दूसरी चाल बारह किलोमीटर प्रति घंटा, दोनों का डिफरेंस कितना आ गया है, चार आ गया है। अगर Time इसमें दो कई तरीके से क्वेश्चन पूछा जाएगा, ये कभी यहां देरी बोल देगा, इधर भी देरी बोल देगा, कभी इधर बोल देगा कि जल्दी पहुंचता है, इधर बोलेगा देरी पहुंचता है। जब अपोजिट चीजों की बात करी जाए, बोल दे यहां देरी दिया यहां पहले दिया तो जोड़ देंगे, अगर देरी देरी दिया तो माइनस कर देंगे। किसको माइनस करना है, Time को माइनस करना है, इस Time को। यहां पर तो सर ये जीरो दिया था, यानी जीरो का मतलब है सेम Time पे पहुंच जाता है, ना देरी किया ना लेट किया, तो तीस बट्टा क्या लिखेंगे साठ, आठ से आठ कट गया, आंसर कितना आ गया बारह किलोमीटर प्रति घंटा। इस प्रकार के मेथड से भी आप निकाल सकते हो, ट्रिक से भी। देखिएगा दिनेश और विनोद की गति का अनुपात, देखो कितने आसान और सरल क्वेश्चन भी एग्जाम में देखने को मिलते हैं आपको, उन्नीस अनुपात बारह है। यदि विनोद की गति इस पीछे वाले की गति दे रखी है कितनी, चौरासी है, यानी सर सात से मल्टीपल हुआ है, तो उन्नीस को भी हम क्या कर देंगे, सात से मल्टीपल कर देंगे, तो एक सौ तैंतीस किलोमीटर प्रति घंटा मेरी चाल आ जाएगी। आगे चलते हैं, एक कार सात घंटे में चौवन किलोमीटर प्रति घंटा की गति से एक निश्चित दूरी तय करती है। यदि दूरी को छह किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चला जाए तो पूछा गया है गति क्या होगी अगर छह घंटे में उसको पार करना है। भाई पहले तो डिस्टेंस बोलेंगे, हम बोलेंगे सात गुणा में चौवन ही क्या हो जाएगा, दूरी निकल गया। अगर समय सीमा उसकी छह घंटे है तो हमें सर नौ नौ सत्ता तिरसठ किलोमीटर प्रति घंटा, विद इन सेकंड इनका आंसर आना चाहिए। घबराना नहीं है चीज़ों को देख के, बहुत सरल सरल चीज़ें हैं ये, ठीक है ना, सबसे आसान टॉपिक होता है ये, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। बाकी जब डेली प्रैक्टिस आ रही है तो सभी बच्चे एक बजे जरूर आइएगा, हर चैप्टर के क्वेश्चन किए जाते हैं पीवाईक्यू के साथ, ठीक है। यहाँ पर वो आपका बेस मैप कवर करवा रहा हूँ, जो बेस आपका कवर नहीं है बार बार आपको बताना पड़ता है। अब देखिएगा टी वन टी टू चार सौ किलोमीटर की दूरी है, सुबह आठ बजे बस ए और बी क्रमशः आपका T2 और T1 से और T1 से T2 एक साथ छोड़ी जाती हैं। 400 किलोमीटर की उनके बीच में दूरी है। 8 बजे दोनों बसें छोड़ी जाती हैं। यदि A और B की गति 30 किलोमीटर और 70 किलोमीटर प्रति घंटा है तो वे किस समय पर मिलेंगी, समय पूछा गया है। अब यहां पर बात ध्यानपूर्वक समझना मेरी कि सर 400 किलोमीटर की दूरी है, एक उस साइड से चलती है कि इस साइड से चलती है, तो दूरी ये चाल ये क्या होगी, जुड़ेंगी, तो 100 हो गया है। तो सीधा मेरा आंसर आ गया सर 4 घंटे में वो मिल जाएंगी। अब 8 बजे स्टार्ट हुई, अगर मैं इसमें 4 घंटे जोड़ दूंगा तो 12 बजकर क्या है 00 पीएम, पीएम पर मिल लेंगी। एएम वाले सारे वैसे ही खत्म हो गए थे तो नून में मिल लेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक ट्रेन 18 सेकंड में प्लेटफॉर्म को पार करती है और प्लेटफॉर्म पर खड़ा व्यक्ति एक आदमी जिसको 8 सेकंड में गुजर जाती है। यदि ट्रेन की लंबाई 100 मीटर है तो प्लेटफॉर्म की लंबाई आपसे। अब मेरी बात यहां ध्यानपूर्वक समझ, पहले वाले कॉन्सेप्ट में अगर वो 18 सेकंड का समय लेती है तो ट्रेन की इसमें लंबाई होगी, खुद की लंबाई होगी, भाई ट्रेन की लंबाई होगी ना, होगी होगी ना, ट्रेन की लंबाई होगी और प्लेटफॉर्म की लंबाई होगी, और इन दोनों को पार करने में लिया इसने 18 सेकंड। लेकिन जब एक व्यक्ति को पार करेगी तो ट्रेन खुद की लंबाई चलेगी, उस समय लेती है ये कितने सेकंड, 8 सेकंड लेती है। मैं बोल दूं कि दोनों को माइनस करिएगा, यहां पर बच जाएगा बस प्लेटफॉर्म। प्लेटफॉर्म को अकेले पार करने में, अकेले पार करने में यानी इसमें ट्रेन की लंबाई ऐड नहीं है तो 10 सेकंड लेती है, नहीं लेगी 10 सेकंड लेगी, लेगी 10 सेकंड। अगर मैं बोलूं कि ट्रेन 100 मीटर की है, ट्रेन कितने की है, 100 मीटर की है, तब उसको समय लगता है 8 सेकंड का। कितने का लगा, 8 सेकंड। अगर मैं बोलूं कि मुझे सर निकालना है ये वाली चीज, तो हम क्या करेंगे सर, एक सेकंड में कितनी दूरी चलेगा, फिर 100 बट्टा में थोड़ी ही दूरी चलेगा, लेकिन समय जब क्या हो 10 सेकंड हो तो दूरी कितनी चलेगा, तो आप बोलोगे सर 100 बट्टा में 8 गुणा में क्या कर दिया 10, से कैंसिल आउट किया, 25 बार गया, ये 5 बार गया, तो सीधा मेरा आंसर आ जाएगा 125 मीटर का वो क्या है प्लेटफॉर्म। कुछ भी ना चाल निकालने की जरूरत थी, हम सीधा बेसिकली इसको कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत ना होनी चाहिए। रीजनिंग वाले तरीके से मैंने आपको बता दिया जी, ठीक है। चलो नेक्स्ट वाले क्वेश्चन को इसी तरह का है, एक बार ट्राई करके देखिए, थोड़ा सा डिफरेंट है ये क्वेश्चन। और इवन 11 जुलाई की जो मैंने आपको शिफ्ट कराई थी, याद होगा मैंने बोला था कि ये बहुत बार क्वेश्चन ऐसा रिपीट हो चुका है। शिफ्ट नंबर 1 में भी ये क्वेश्चन आया जो मैंने आपको फ्राइडे को करवाया था, उसमें भी ये क्वेश्चन था ऐसा ही।
देखो, विपरीत दिशाओं में चल रही दो ट्रेनें प्लेटफॉर्म पर खड़े एक व्यक्ति को 25 सेकंड और 32 सेकंड में पार कर देती। अब ध्यानपूर्वक समझना, इस वाले क्वेश्चन में मुझे ट्रेनों की चाल माननी ही माननी पड़ती है। मान लेते हैं कुछ काम नहीं है इनका एक्स वाई का, लेकिन मानना पड़ता है। एक्स वाई मान लेते हैं उनकी चालें हैं। अगर मैं बोलूं कि ये ट्रेन एक खड़े हुए व्यक्ति को 25 सेकंड में पार करेगी तो दूरी चलेगी कितना, 25 एक्स। ये ट्रेन अगर 32 सेकंड में पार करती है तो दूरी कितना चलेगी, 32 वाई चलेगी। अगर मैं बोल दूं कि दोनों की दूरियों को जोड़ दिया जाए तो आगे क्या दिया है कि एक दूसरे को 30 सेकंड में पार करती हैं, तो दोनों की दूरियों को जोड़ा ही जाएगा। जब 30 सेकंड में पार करेंगी तो जोड़ा जाएगा, टोटल आ गई दूरी। ये दूरी पार करने में चाल क्या होगी, चालें सर जुड़ेंगी क्योंकि एक दूसरे के विपरीत है, एक दूसरे के क्या है, विपरीत है, और 30 सेकंड लेती। समय आ गया दूरी बट्टे में समय। क्रॉस मल्टीपल करेंगे तो ये आ गया पच्चीस एक्स प्लस में बत्तीस एक्स वाई, इधर जाके क्या हो जाएगा तीस एक्स प्लस में तीस वाई। ठीक है, इसको इधर लेके आएंगे तो आप बोलोगे सर इसको इसको ले आओ उधर ताकि माइनस का ना बने। इसको इधर लेके आए तो टू वाई बन गया, इसको उधर लेके जाएंगे तो फाइव वाई बन गया, फाइव एक्स बन गया। ठीक है, एक्स का मान कितना आया दो, वाई का मान कितना आया पांच आया, क्योंकि पड़ोसी वाला मान किसका होता है, सामने वाले का होता है, सामने वाले का मान क्या होता है, पड़ोसी वाले के पास होता है। ठीक है, तो पता लग गया यहां पर क्या पूछा है, पहली और दूसरी ट्रेन का अनुपात गतियों का। एक्स का मान कितना आया है, आप बोलोगे सर दो आया है, तो दो देखो कहां पर है, ये रहा दो अनुपात पांच। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं कि एक रेलगाड़ी एक स्टेशन में, स्टेशन के प्लेटफॉर्म को 36 सेकंड में और प्लेटफॉर्म पर खड़े व्यक्ति को 20 सेकंड में पार कर लेती है। यदि रेलगाड़ी बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलती है तो प्लेटफॉर्म की क्या बतानी है, लंबाई आपको बतानी। ठीक है, अब देखिएगा ध्यानपूर्वक, यहां पर सर अगर वो रेलगाड़ी की क्या दे देता मेरे को, लंबाई दे देता, तो मेरा क्वेश्चन पहले अभी अभी निकाला था, आराम से मेरा निकल गया था। लेकिन जब अगर उसने यही बोल रखा है कि प्लेटफॉर्म पर खड़े व्यक्ति को पार करता है कितने सेकंड में, 20 सेकंड में करता है, तो सर यहां पर तो मेरे लिए आसान हो गया निकालना। कैसे, सीधा मैं बोल दूंगा कि सर बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलता है, यानी इसको पांच बटे अट्ठारह क्यों किया मीटर पर सेकंड में, क्योंकि समय सेकंड में दिया था। बीस सेकंड में पार करता है, यानी दूरी वो ट्रेन अपनी दूरी यानी ट्रेन की दूरी निकल के आ जाएगी अठारह चौका बहत्तर, मल्टीप्लीकेशन या बीस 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 चालीस यानी चार सौ, चार सौ मीटर की ट्रेन आ गई है, आ गई है। फिर बोला छत्तीस सेकंड लेती है, तो मैं बोलूंगा बहत्तर की ही चाल से चलेगी, पांच बटे अट्ठारह भी करेंगे और गुणा में क्या है छत्तीस सेकंड, तो मैं बोलूंगा अट्ठारह काट दो इसको, इसी को काट दो, अठारह चौक बहत्तर, बीस, बीस का मल्टीप्लीकेशन करेंगे तो आप बोलोगे सर जीरो और दो छः और एक सात, सात सौ बीस टोटल आ चुका है, जिसमें ट्रेन प्लेस में प्लेटफॉर्म की दूरियां हैं। दोनों को माइनस करेंगे तो आंसर मेरा आ गया, प्लेटफॉर्म की लंबाई कितनी है तीन सौ बीस, तीन सौ बीस। ठीक है, समझ में आ गई बातें। अलग अलग तरह के क्वेश्चन, एक एक क्वेश्चन लिया है हमने। देखिएगा आप, एक समान गति से चल रही एक रेलगाड़ी 340 मीटर लंबे पुल को 36 सेकंड में और 446 मीटर लंबे पुल को 38 सेकंड में पार कर लेती है। ट्रेन की गति पूछा गया है। अब गति कैसे, यहां पर सर एक बात समझ में आती है कि सर जो टाइम में डिफरेंस आया है ना वो किसकी वजह से आया है। यहां पर अलग अलग प्रकार के प्लेटफॉर्म थे, क्योंकि दोनों में एक चीज इंक्लूड है सर, ट्रेन की लंबाई इसमें भी इंक्लूड है, नीचे वाले में भी इंक्लूड है। मैं ये बोल सकता हूं कि सर ट्रेन प्लस में प्लेटफॉर्म कितना है छत्तीस सेकंड, यहां पर भी ट्रेन प्लस में P1 यानी दूसरा प्लेटफॉर्म कितना सेकंड लिया अड़तीस, कैंसिल आउट हो गया, इनका माइनस करके लिखना था, ये भी माइनस हो गया। यहां पर आया सर दोनों का माइनस करेंगे तो 460 में से ऊपर वाला घटा दो, 80 आ जाएगा। 80 मीटर का डिस्टेंस कितने सेकंड में पार कर देती है, दो सेकंड में। तो हम बोलेंगे सर चाल कैसे निकलेगी, दूरी है 80, बट्टा में क्या करा मैंने दो, दो सेकंड में पार करती है, चाल आ गई। और इसको किलोमीटर प्रति घंटा में बनाना था तो आप बोलोगे सर अट्ठारह बट्टे पाँच, कैंसिल आउट कर दो, दस जीरो कट गया, आठ ही आठ ही सर चौंसठ हो जाएगा, छः आठ तो चौबीस किलोमीटर। क्या हो गया, कहीं कैलकुलेशन में गड़बड़ तो नहीं होगी हमारी, माइनस एक सौ बीस आएगा ना बेटा यहाँ पर, एक सौ बीस, एक सौ चार सौ साठ में से अगर घटाएंगे तो एक सौ बीस आएगा ना, उल्टा घटाए। अब देख लीजिएगा, अब सही आ जाएगा एकदम। पाँच से इसको कैंसिल आउट किया, पांच बार गया ये, तो आप बोल सकते हैं सर पांच बार गया तो दो और पाँच, पच्चीस अट्ठा सर दो सौ हो जाता है। ठीक है, अभी भी मुझे कुछ गड़बड़ लग रही है, दोबारा चेक करो एक बार। अगर मैं 460 में से अगर इसको माइनस करता हूँ 120 आएगा, बिल्कुल आएगा। 36 में से 38 जाएगा तो कितना आएगा, तो यहीं पे गड़बड़ हो रहा है ना। तो आप बोलोगे सर 120 बट्टा में दो करना था यानी 60 मीटर पर सेकंड, इसको बदलना है कि इसमें किलोमीटर प्रति घंटा में, तो अट्ठारह बट्टे पाँच, पाँच से इसको मल्टीप्लीकेशन किया तो पंद्रह आ गया। ठीक है, बारह आ गया ना। चाय पीनी पड़ेगी, कैलकुलेशन गलत कर रहे हैं। ठीक है, बारह अट्ठम सर छियानवे हो जाएगा, नौ बारह एकम बारह और नौ, दो सौ सोलह किलोमीटर प्रति घंटा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन को एक बार ट्राई कीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बिल्कुल एकदम सेम डिट्टो है, एकदम डिट्टो है।
करिएगा नेक्स्ट वाले को। इसमें क्या था सर, 243 मीटर लंबी 10-30 सेकंड लगाती है, 343 लंबर मीटी 36 सेकंड लगाती है। तो डिस्टेंस का सीधा हम दूरियों का क्या ले लेंगे, डिफरेंस ले लेंगे। ये आ गया आपका 100, यानी 100 मीटर का जो डिस्टेंस है वो कवर किया जाता है कितने, 6 सेकंड में, यानी 100 बट्टे में 6 गुणा में क्या कर देंगे, पाँच बट्टे अठारह, अठारह बट्टे पाँच, ठीक है, 3 बार गया, ये 20 बार गया, तो सीधा मेरा आंसर आ जाएगा 60 किलोमीटर प्रति घंटा। ठीक है, चलो नेक्स्ट वाले पे चलते हैं। एक व्यक्ति 1600 मीटर लंबे लंबी सड़क को 4 मिनट में पार करती है, गति प्रति घंटा किलोमीटर प्रति घंटा में बताना है, तो मीटर में था, सबसे मेन बात यह है सर, इसको बनाना है किलोमीटर में, है ना। तो किलोमीटर में बनाने के लिए आप क्या करोगे, दूरी को भाग देंगे 1000 से। अगर सर इसमें समय दे रखा है तो 4 से भाग देंगे, लेकिन घंटे में बनाएंगे तो 60 से क्या करना पड़ेगा, इसको भी भाग, तो 60 ऊपर चला गया, एक साथ कर लो सारी चीजों को, 2 जीरो ये गायब, 1 जीरो इसकी गायब हो गई है, 4 से इसको 4 बार गया, आंसर मेरा आ जाएगा 24 किलोमीटर प्रति घंटा। स्टेप वाइज करते चलिएगा, ये क्वेश्चन आराम से निकल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, 725 मीटर लंबी ट्रेन आपकी 48 सेकंड में और 343 लंबर मीटर सुरंग को पार कर लेती है, तो गति बतानी। 48 सेकंड में क्या कर लेती है, इतने मीटर। तो सबसे मेन बात क्या होगी, सुरंग को पार करेगी तो ट्रेन अपनी लंबाई तो चलेगी चलेगी, साथ में सुरंग की लंबाई भी तो चलेगी, दोनों को जोड़ दीजिएगा। 0 इधर आ जाएगा सर 0, 5 और 1 6, 7 और 2, चाल कितनी दी है 48 किलोमीटर प्रति घंटा में आंसर है, तो 18 बट्टे, ठीक, क्या देखिएगा 12 चौका 12 अट्ठम, ठीक है, 20 बार, ये 4, 18 चौक बहत्तर, बहत्तर किलोमीटर प्रति, ठीक है। बहुत आसान आसान सी चीज़ें आती हैं, ठीक है, एकदम बेस बढ़िया रेडी हो जाएगा आज। यदि राधा 26 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से दौड़ती है तो उसे इतने मीटर की दूरी तय करती है, में कितना टाइम लगेगा भाई? इसमें तो क्या है, बहुत ही आसान सी चीज़ है। अब ये आंसर मीटर पर सेकंड में तो नहीं है, घंटे में होगा तो घंटे में बना लेंगे। तो भाग भाग करना था, बताइए ये मीटर में है, किलोमीटर में बनाएंगे तो किससे भाग किया जाएगा, किससे किया जाएगा, हज़ार से किया। तो सीधी सी बात है सर, ये अगर हज़ार से विभाजित है, ठीक है, इसको बाद में देखेंगे हज़ार वाले, क्योंकि आंसर आपका मिनट में पूछा गया है, कितने मिनट में लेगा।
अब यहाँ पर मेन बात आती है कि सर इसको हम सबसे पहले क्या करेंगे, मीटर पर सेकंड में बदल लें, है ना, आसानी रहेगी। सेकंड में आंसर आ जाएगा तो मिनट में बनाना हमारे लिए आसान है, क्योंकि ये ऑलरेडी मीटर में है। इसको बदलेंगे, अगर भाग दिया है सर, इसको लिखेंगे हम पाँच बटे अट्ठारह, अट्ठारह ऊपर चला जाएगा, ठीक है। अब सीधे सीधा इसको सरलता से हमें क्या करना था, कैंसिल आउट करना था। अब तेरह पे पूरा जा रहा है, तेरह कम तेरह, तेरह पंजे पैंसठ, तेरह दूनी दो नीमा बार चला गया, पाँच को इसको कैंसिल आउट किया तीस बार गया, नौ तिया सत्ताईस। अब देखो ये सेकंड में आंसर आया, मेरा आंसर मिनट में आना चाहिए। छः की टेबल ध्यान रखो, छः की टेबल कितने बार जाएगी, आप बोलोगे छः चौक चौबीस, तीन घंटा सीधा सीधा हो जाएगा, तीन छः छः चौक चौबीस सॉरी चार घंटा सीधा सीधा हो जाएगा, तो ये तो खत्म हो गया। छः चौक चौबीस करते ही दो सौ चालीस आ जाएगा, तो तीस मिनट बचेंगी, बट्टे में साठ है सर, एक बटा दो, चार सही एक बटा दो, सी और बी दोनों ऑप्शन। देखिए एग्जाम में ऐसी गलतियां भी आपको देखने को मिलती हैं जब दो ऑप्शन एक जैसे आ जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट वाले चलते हैं। दो स्टेशन है ए और बी, बीच की दूरी इतनी किलोमीटर है, एक ट्रेन की चाल इतनी दे रखी है कि गति ए से बी की यात्रा को कवर करती है और पैंसठ किलोमीटर प्रति घंटा की समान गति के साथ वापस ए पर लौट जाती है। दौरान ट्रेन की औसत चाल पूछी गई है। अब देखो डिस्टेंस सर बराबर है तो हम बोलेंगे अस्सी के हिसाब से जाती है और पैंसठ के हिसाब से वापस आती है, इनटू में दो, बट्टा में क्या किया जाएगा, आप बोलोगे सर दोनों का प्लस, बस इसमें क्या था, अब पॉइंटों में बनाना था, तो सीधा हम इसको कैंसिल आउट करेंगे, हमारा आंसर आ जाएगा पूरा का पूरा, तो कहीं से नहीं कट रहा। अब तेरह देखेंगे, तेरह पर नहीं जा रहा, पाँच पे तो कट रहा है बस, तो पाँच से जिससे कट रहा है तो पहले उसको हम निपटा देंगे। हम बोलेंगे सर पाँच से इसको कैंसिल आउट करेंगे तेरह बार जाएगा, अब इसको पाँच से करेंगे तो पाँच दुनिया पाँच नीमा बार चला जाएगा, उनतीस बचेगा। तो आप बोलोगे सर छत्तीस और तेरह का मल्टीप्लिकेशन कर दीजिएगा और बट्टा में क्या है, ठीक। इसको जैसे ही आप कैंसिल आउट करोगे आपके सामने आपका आंसर हो जाएगा। हाँ ठीक है, पॉइंट में आंसर बनाना था। चलो भाई आगे की ओर चलते हैं। एक दो सौ तिरपन मीटर लंबी रेल ट्रेन है, साठ किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चल रही है। एक पुल को पार करने में बयालीस सेकंड का समय ले। पुल की लंबाई आपसे पूछी, क्या पूछी गई है, पुल की लंबाई आपसे पूछी गई। तो जल्दी से एक बार फटाफट से इस क्वेश्चन को देखिएगा।
क्या दिया है यहाँ पर, इतने मीटर लंबी एक ट्रेन है, 60 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चल रही है, एक पुल को पार करने में इतने सेकंड का समय लेती है, तो पुल की लंबाई बतानी है। तो बेसिकली हम ट्रेन का इस्तेमाल बाद में करेंगे लंबाई का, पहले हम बोलेंगे अगर 60 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से मीटर पर सेकंड को बदलिएगा इसको, अगर वो 42 सेकंड में पार कर देती है तो कितना डिस्टेंस चलेगी टोटल। इसको कैंसिल आउट करो, ये 3 बार गया, 3 से इसको कैंसिल आउट करेंगे तो 3 चौका 4, चौदह पंजे सत्तर, सात सौ मीटर चल जाएगी। 700 मीटर टोटल डिस्टेंस चलती है, लेकिन उसमें से 253 तो क्या है, ट्रेन ही है, माइनस कर देंगे इसको, 7 आ गया, 4 आ गया, और इधर क्या बच गया, 6, 4 आ गया, 447 क्या आ जाएगा इसका राइट आंसर रह जाएगा, उस पुल की लंबाई या प्लेटफॉर्म की लंबाई। एक व्यक्ति एक निश्चित दूरी को 60 किलोमीटर पर, देखो औसत चाल का कितने बार क्वेश्चन पूछा गया, इसको भी क्या करेंगे सर, अगर दूरियां बराबर हैं बट्टे में खत्म, 8 48, 48 किलोमीटर प्रति घंटा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, एक व्यक्ति, अब ये वो क्वेश्चन आ चुका है जिसके बारे में मैं बार बार बता रहा हूं और इनसे बाहर आता ही नहीं है। कितने भी एमटीएस के प्रीवियस ईयर पेपर आप उठा के देख लो, इनसे बाहर बिल्कुल नहीं आता है। जो बच्चा पुराना है उसको लगता है कि सर आसान चीज़ें हैं, है ना। मॉक टेस्ट में आओ बेटा, सब चीज़ें मिलेंगी, हर प्रकार की चीज़ें। एक बजे एक पी एम पर, रात को नहीं, दिन में, दोपहर को, उनमें डेली आपकी 1 से 2 चलती है। एक व्यक्ति अपने घर से 4 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से कार्यालय, 2 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से वापस लौट जाता है। इस आने जाने में उसको टोटल 6 घंटे लगते हैं, तो घर और कार्यालय के बीच की दूरी बताइए। सेम डिस्टेंस था तो हम बोलेंगे कि सर रेशियो निकाल दो इनकी चालों का, 2 अनुपात समय क्या हो जाएगा इनका उल्टा, एक को उठा के इधर रख दिया, 2 को उठा के उधर रख दिया, दोनों के द्वारा चला गया जो समय है, जो लिया गया समय 3 है, उसकी वैल्यू क्वेश्चन ने 6 दे रखी है, एक की वैल्यू हमारे पास आ जाएगी 2। Is that right? Okay, तो यहाँ पर एक की वैल्यू 2 आ चुकी है, यानी यहाँ पर सर 2 घंटे बोल सकते हैं उसको लगते हैं। कब? जाते समय। जाते की चाल क्या है? 4 है, गुणा किया, दूरी आ गई 8 किलो। आराम से निकाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, है ना? क्लियर है? चलो नेक्स्ट पर चलते हैं। 45 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से यात्रा करने वाली एक ट्रेन 12 सेकंड में घर को पार कर लेती है। ट्रेन की लंबाई आपको बतानी है, चाल दे रखी है, समय दे रखा है, और तो इसमें क्या ही निकाल पाएंगे बताओ। किलोमीटर मीटर पर सेकंड में बदलने के लिए हम क्या करेंगे सर, पाँच बट्टे अट्ठारह, पाँच बट्टे पाँच बट्टे अट्ठारह गुणा में नौ से करेंगे पाँच, तो या बार गया छः, ये हो गया तीस, तीस का मतलब है पंद्रह, डेढ़ सौ, एक सौ पचास मीटर लंबी क्या थी वो ट्रेन थी। नेक्स्ट पे चलते हैं, साठ किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चल रही इतने मीटर लंबी ट्रेन सुरंग को इतने सेकंड में पार कर लेती है, तो सुरंग की लंबाई बतानी है। साठ मीटर प्रति घंटा की गति से चल रही ट्रेन, ट्रेन की लंबाई दी है इतने मीटर लंबी ट्रेन सुरंग को पार करने में, तो सुरंग की लंबाई पूछिए। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, काल पकड़ेंगे, फिर क्या दे रखा है समय। अभी साठ का क्या करें सर, पाँच बट्टे अट्ठारह, ठीक है। छः से इसको कैंसिल आउट करेंगे तो तीन बार जाएगा, तीन से इसको कैंसिल आउट करेंगे तो आप बोलोगे बारह बार जाएगा, सॉरी चौदह बार जाएगा, चौदह पंजे सत्तर। ये क्वेश्चन तो शायद रिपीट हो चुका है ना, चौदह आ जाएगा ना, चौदह पंजे सत्तर, इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन सत्तर, सात सौ, सात सौ सौ में से अगर मैं घटा देता हूँ दो सौ तरतालीस घटा देता हूँ तो यही आंसर आया था, ठीक। सेम क्वेश्चन देखो, सेम डाटा लेके रिपीट हुआ। अब देखो ये Time को माइनस और प्लस करना नहीं आता आपको, बड़े अजीब तरीके के क्वेश्चन ये एग्जाम में पूछे जाते हैं, ये Time का माइनस करना आपको सीखना पड़ेगा। अभी मेरी बात ध्यानपूर्वक समझो, अगर मैं आपसे बोल दूं कि बारह बजकर दस मिनट में से आपको दस बजकर पचपन मिनट माइनस करना है, बहुत सारे बच्चों का आंसर गलत आएगा। Time को माइनस करने का तरीका देखिएगा, अगर मैं बोलूं कि सर दस मिनट में से पचपन माइनस करना मेरे लिए मुश्किल है, आप कैसे माइनस करोगे सर पाँच, इधर बोला गया दस में से गया पाँच, जो कि क्या है गलत है, सरासर गलत है। ये क्वेश्चन गलत हो जाएगा इतना बताते ही। करना क्या है आपको कि एक घंटा इसको उधारा दे दो, आप बोलोगे साठ इधर मिनट में कन्वर्ट हो गया, अब बन गया ये ग्यारह बजकर सत्तर मिनट और नीचे बन गया दस बजकर पचपन। अब माइनस करना आपके लिए बिल्कुल एकदम आसान हो जाएगा, पाँच एक, इधर क्या आ जाएगा एक, बस एक घंटा और पंद्रह मिनट समय का अंतर आ जाएगा, ठीक है। अब इस क्वेश्चन में ऐसा ही एक ट्रेन की गति दे रखी है, वो केवल उनके द्वारा सुबह दस बजकर बीस बजे से बारह एक बजकर एक बजे का मतलब है अगर दोपहर की बात कर रहा तो तेरह बजकर पचास ले सकते हैं, कोई भी दो राय नहीं है, समय का पता लग जाएगा बस और कुछ नहीं है। ये आ गया तीन, तो सीधा मैं बोल दूंगा तीन घंटे, अगर अस्सी किलोमीटर के हिसाब से चल रहा है तीन घंटे में कितनी दूरी तय कर लेगा सर दो सौ चालीस। आधे घंटे में कितनी तय करेगा बोलोगे सर चालीस किलोमीटर तय कर लेगा, तो चालीस इसमें जोड़ दिया तो दो सौ अस्सी किलोमीटर का डिस्टेंस वो टोटल कवर करेगा। तो ऐसे बेसिक क्वेश्चन भी आपको देखने को मिलेंगे। ट्रेन नब्बे किलोमीटर प्रति घंटा की गति से एक निश्चित दूरी को तय करने में पचास मिनट का समय लेती है। यदि गति को तैंतीस सही एक बटा तीन प्रतिशत की वृद्धि कर दी जाए और दूरी में दो सही चार बटा पाँच गुना की को तय करने में कितना समय लगेगा। अगर चाल है आपकी नब्बे किलोमीटर प्रति घंटा, गति तैतीस सही एक बटा तीन प्रतिशत क्या करनी है, वृद्धि करनी है। नब्बे का क्या कर देंगे, तैतीस सही एक बटा तीन प्रतिशत, इसको क्या लिखा जा सकता है, तो सर एक बटा तीन लिखा जा सकता है, यानी तीन से वो चीज़ चार करनी है, हमें चार बटा तीन करनी है। कैंसिल आउट करेंगे, तीस बार गया, एक सौ बीस किलोमीटर प्रति घंटा चाल हो चुकी है। अब क्या दिया है, समय जो है एक निश्चित दूरी को तय करने में इतने मीटर की समय लेती है, ठीक है। अब यहाँ पर क्या दिया है, तो दूरी के दो से ही चार बटे पांच गुना को तय करने में कितना समय लेगी, समय पूछ रहा। सीधा डायरेक्टली चीज पर हम रेशियो भी अप्लाई कर सकते थे, वरना हम चाल से भी खेल कर सकते हैं। आप बताइएगा, नब्बे के हिसाब से चलता है, पचास मिनट में कितनी दूरी तय कर देगा सर, जीरो तो ये गायब हो गई है, तीन से इसको कैंसिल आउट, छः से पूरा ही कट रहा है, छः कम छः, छः पंजा तीस, पचहत्तर किलोमीटर की दूरी तय कर रहा है। पचहत्तर किलोमीटर को बोल रहा है कि आपको गुना करना है कितना, दो सही चार बटा नौ, इसको लिख सकते हैं दो दूनी चार, दस, दस और चार चौदह, चौदह बटे पाँच। तो गुणा में चौदह बट्टे क्या करेंगे, पाँच करेंगे, कैंसिल आउट नहीं करेंगे क्योंकि विभाजित भी करना है। अगर करना चाहो तो इससे कैंसिल आउट करोगे तो पंद्रह आ गया, तो पंद्रह गुणा में चौदह बट्टे में कितना लिखेंगे, एक सौ बीस लिखेंगे, समय का पता लग जाएगा। अब देखिएगा पंद्रह अट्ठा क्या होता है, एक सौ बीस होता है, दो बार इसको कैंसिल आउट करेंगे तो सात बार ये आएगा, चार बार, सात बटे चार आ गया है। आप बोलोगे सर चार एकम चार, एक घंटा तो सीधा हो गया। अब तीन बटा चार को मिनट में चेंज कर दो, साठ से मल्टीप्लाई किया पंद्रह, पंद्रह तीन पैंतालीस, तो एक घंटा पैंतालीस देखो कहाँ पर लिख रखा है, D is the right answer हो जाएगा। ठीक है, बारी बारी स्टेप वाइज हम चलेंगे, हमें कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। अगर किसी बच्चे को दिक्कत आती है, सभी चीज़ें बच्चे बिल्कुल सभी चीज़ें ऐसी ही हैं, जैसे कि एक लड़का है अपनी सामान्य गति को क्या कर देता है, दो बट्टा पाँच कर देता है, यानी पहले उसकी गति दो बट दो पाँच थी, अब वो गति को तीन कर देता है। समय क्या होगा इसका, उल्टा होगा, क्यों? क्योंकि वो सेम डिस्टेंस की बात कर रहा है। तो यहाँ पर मुझे पता लगा उसको समय लगता है दो यूनिट ज्यादा समय लगता है, और उसी की वैल्यू क्वेश्चन ने दे रखी है एक घंटा और तीस मिनट। इसको एक घंटा तीस मिनट को क्या बोल सकते हैं, एक सही एक बटा एक बटा दो, यानी तीन बटा दो। एक की वैल्यू निकालेंगे तो हम बोलेंगे तीन बटा चार, मुझे चाहिए है तीन की वैल्यू, तो आप बोलोगे नौ बटा चार। पूछा क्या गया है, सामान्य समय पूछा गया है बेटा, इससे इसने पूछा है बेटा सामान्य समय क्या रहेगा उसको। तो यहां पर देखिएगा सामान्य समय का मतलब है सर ये सामान्य दूर चाल तो यही है, सामान्य समय यानी तीन, तीन की वैल्यू कितनी आई है नौ बट्टा कितनी आई है चार, दो सही एक बटा चार। तो दो सही एक बटा चार तो कहीं लिखा नहीं है, लेकिन एक बटा चार को हम किसमें कन्वर्ट कर सकते हैं सर, साठ से मल्टीप्लाई किया तो पंद्रह आ गया है, तो दो घंटे और पंद्रह मिनट क्या आ जाएगा इसका राइट आंसर आ जाएगा। सामान्य गति से चलेगा, सामान्य समय उसका तीन है। ठीक है, इसी प्रकार के क्वेश्चन आपके एग्जाम में बार बार देखने को मिलते हैं। तीनों कॉन्सेप्ट के ऊपर हमने क्या है, बेसिक आपकी अंडरस्टैंडिंग बना दी है। एक बजे आना है, डेली ज्वाइन करना है। जय हिंद, जुड़े रहिएगा और आराम से आपको होली मनानी है, ठीक है ना। होली आराम से मनाओ, एंजॉय करो। और ऐसे ही बेसिक तौर पर हम फॉर्मूले और उनकी सभी चीज़ों का डिस्कस करेंगे इसमें थ्री डी के बारे में, ठीक है। Okay, bye bye, take care.